ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब दोस्तों? सबसे पहले तो video को Like और Share कर दीजिए, क्योंकि The Vaccine War ने कुछ ऐसा करके दिखाया है जो बिल्कुल ही असंभव था, असंभव, अनइमेजिनेबल ऐसा। अगर अभी आप बुक माई शो ओपन करेंगे, कर लीजिए तुरंत अभी video देखते देखते बुक माई शो आप ओपन करिए। अभी रविवार दोपहर को एक बजे के करीब, अगर मैं सही टाइम बताऊं तो एक बजकर अभी पंद्रह मिनट हो रहे हैं, और अभी आप बुक माई शो ओपन करिए और अपने शहर में जा कर के The Vaccine War के शोज़ आप चेक करिए। आपको कई सारे शोज़ फास्ट फिलिंग देखने को मिलेंगे। मुंबई में जाइए, पुणे में जाइए, हैदराबाद में जाइए, बेंगलुरु में जाइए, आपको कई सारे शोज़ फास्ट फिलिंग देखने को मिलेंगे। इवन छोटी शहरी शहरों में भी अगर आप जाएंगे तो जो ग्रीन शोज़ भी है आप उनको ओपन करिए, अच्छी खासी ऑक्यूपेंसी आपको देखने को मिलेगी। और ये अनइमेजिनेबल या असंभव मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि सबसे पहली बात तो देखिए, The Vaccine War के विरुद्ध Bollywood के इकोसिस्टम ने जो षड्यंत्र किया, जो हम अपनी खुली आंखों से देख रहे हैं, 21वीं सदी में सोशल मीडिया के युग में हम सब अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं जो कुछ भी ये इकोसिस्टम कर रहा है। एक छोटी सी फिल्म, 12 करोड़ का बजट है, सब कुछ मिला मुलाकर 12 करोड़ के बजट की एक छोटी सी फिल्म, जो कोई मसाला फिल्म भी नहीं है, फिर भी एक ऐसी फिल्म से ये इकोसिस्टम कितना डरा हुआ है देखिए कि ऐसी फिल्म को दबाने के लिए हर प्रकार के हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, हर प्रकार से उस फिल्म को दबाया जाए, उस फिल्म के मेकर, डायरेक्टर, उनका कैरेक्टर असैसिनेशन किया जाए, उनके आत्मसम्मान को पैरों तले रौंदा जाए, उनको नीचा दिखाया जाए, निगेटिव कैंपेनिंग की जाए। ये सब कुछ हम अपनी खुली आंखों से देख रहे हैं। 21वीं सदी में सोशल मीडिया के युग में हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। और उससे भी बड़ी आश्चर्य की बात देखिए कि इस फिल्म पर कैसे चुप्पी बनाई गई। सोचिए, ये आज सोशल मीडिया के युग में हो रहा है, जब इतने सारे जो आम जनता जो आज से 6-7 वर्ष पहले तक सोशल मीडिया पर उतनी ज़्यादा जुड़ी हुई नहीं थी, पर आज इतने सारे लोग सोशल मीडिया पर है, सब अपनी आंखों से देख रहे हैं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। ऐसे समय में भी जब आप सोचिए The Vaccine War जैसी एक फिल्म जो बस राष्ट्रवादी विचारधारा से है, बस इस कारण से उस फिल्म को अगर उसके साथ ऐसा अन्याय हो रहा है, ऐसे षड्यंत्र हो रहे हैं, ऐसी निगेटिव कैंपेनिंग हो रही है, उसको इस प्रकार से निगलेक्ट किया जा रहा है कि वजह से उनको कुछ दिखाई ही ना दे रहा हो, ये हमारे आंखों के सामने इस समय में अगर हो रहा है, दिन दहाड़े खुलेआम सोशल मीडिया के युग में, तो सोचिए आज से एक दशक पहले राष्ट्रवादी फिल्म मेकर्स, उनकी फिल्में, उनके साथ क्या होता होगा। मैंने जो कहा ना कि जैसे ही 2004 में अटल जी की सरकार गई, उसके बाद में 2004 से 14 के बीच में Bollywood का कंटेंट देख लीजिए, राष्ट्रवादी फिल्म मेकर्स को कैसे चुन चुन कर साइड किया गया, उनका कैरेक्टर असैसिनेशन हो या उनका मजाक उड़ाना हो, उनका नीचा दिखाना हो या उनके प्रोजेक्ट्स को फंडिंग ना मिलना हो, सोचिए क्या क्या नहीं होता होगा, क्या क्या नहीं होता होगा। क्योंकि आज ऐसे समय में जब इतना हो रहा है हमारी आंखों के सामने कि जो इतने बड़े बड़े क्रिटिक्स वगैरह यूट्यूब के हम देख रहे हैं, Vivek Agnihotri जी ने तो आरोप लगाया कि भाई पैसे दे करके एम्बार्गो वगैरह लगाया गया उनकी फिल्म पर कि फिल्म के बारे में चर्चा ना हो, कहीं पर टाइटल में थंबनेल में भी फिल्म का नाम यूज ना हो, कि हम बिजी है इस कारण से इतनी सारी फिल्मों के हम रिव्यू नहीं कर पा रहे हैं, ये भी अगर वीडियो बनाकर बताना हो तो भी वहाँ पर थंबनेल में या फिर टाइटल में उस फिल्म का नाम ना आ जाए, इसका ध्यान रखा जा रहा है। ये ये इस प्रकार का एक पकड़ या मोनोपोली इंडस्ट्री की हम अपनी खुली आंखों से देख रहे हैं, वो भी एक छोटी सी फिल्म पर। क्यों इतना डर एक छोटी सी फिल्म से? 10-12 करोड़ के बजट की फिल्म, एक नेशनलिस्ट आइडियोलॉजी वाली फिल्म जो एक टेक्निकल फिल्म है, बायोसाइंस पर आधारित, उससे दूसरी तरफ जो इनके इकोसिस्टम की फिल्म जिसको ये हवा बनाने का प्रयास कर रहे हैं, मसाला फिल्म है, एक्शन, रोमांस, गाने वगैरह सब कुछ जो कुछ भी है, Vaccine War में तो कुछ भी नहीं है यार, कोई एक्शन नहीं है, कोई रोमांस नहीं, कोई item song, dance number, sex, nudity, vulgarity, double meaning jokes वगैरह, एक्शन सीक्वेंसेस, कुछ भी भाई, कोई ऐसा कमर्शियल एलिमेंट नहीं है। एक सिंपल सी हमारी एक वैज्ञानिकों के अचीवमेंट्स को, त्याग, तपस्या, बलिदान को सामने रखने वाली फिल्म, जहाँ पर बस इमोशंस है, वो फिल्म पत्थर दिल भी आदमी हो ना, पाषाण हृदय व्यक्ति भी हो, तो भी उस फिल्म के एंडिंग में उसके आंखों में अश्रु आ जाएंगे। ऐसी एक सिंपल सी छोटी सी छोटी सी फिल्म है, जो फिल्में अधिकतर लोग थिएटर में देखना देखने के लिए नहीं जाती ही मास मास ऑडियंस। उस फिल्म से इतना डर, उसको इस प्रकार से उसके विरुद्ध षड्यंत्र या निगेटिव कैंपेनिंग हम देख रहे हैं। इसके बाद भी इसके बाद भी फिल्म ने जो पिकअप पकड़ा है, जो Box Office पर दौड़ने लगी है फिल्म, ये असंभव है भाई, असंभव। इस इस प्रकार से इनके इकोसिस्टम में अपनी एक अलग जगह बनाना, वहाँ पर एक फिल्म रिलीज़ करके उसकी जो बुकिंग होते हुए हम देख रहे हैं, ये असंभव। पर देखिए, अगर इस इंडस्ट्री को सच में बिजनेस की चिंता होती ना, तो ये सोचते हैं द कश्मीर फाइल्स इतनी सक्सेसफुल रही, उस समय भी उस पर चुप्पी बनाई गई थी। हालांकि उस समय क्रिटिक्स वगैरह ने कम से कम जो इकोसिस्टम के थे उन्होंने बात की थी, भले निगेटिव बात की हो, जो भी बात की हो, शायद उस समय एम्बार्गो नहीं लगाया गया होगा, उस समय की गलती देखकर इस बार एम्बार्गो लगाया गया हो कि भाई नहीं, उतनी भी चर्चा नहीं होनी चाहिए इस बार, तो <laughs> शायद इस कारण से अभी हम वो रिव्यूज़ भी नहीं देख रहे हैं। पर उस समय तो द कश्मीर फाइल्स में तो फिर भी एक वो एक बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग फिल्म थी वो, हिंदुओं के नरसंहार पर आधारित। The vaccine war में तो वो भी ऐसा कुछ भी नहीं, वो एक सिंपल सी टेक्निकल फिल्म है। पर कहने का तात्पर्य यह है कि एक द कश्मीर फाइल्स को जो सफलता मिली, 12-15 करोड़ के बजट की फिल्म ने 350 करोड़ कमाए, तो इस इंडस्ट्री को तो कितना खुश होना चाहिए था। वो तो उनको तो वेट करना चाहिए था कि भाई Vivek Agnihotri जी की अगली फिल्म कब आती है, हम तो मिलकर सब उसको सेलिब्रेट करेंगे, अगर सच में बिजनेस की चिंता होती इस इंडस्ट्री को। पर नहीं, ये तो अपने वोक एजेंडा के लिए फिल्में बनाते हैं और फिर उनको ज़बरदस्ती हिट दिखाने के लिए कहीं पर टॉप ब्रांड्स आएंगे, कहीं पर कोई कॉर्पोरेट बुकिंग, कहीं पर फैन क्लब्स की बुकिंग, कहीं पर इंडस्ट्री के लोग आकर दस दस हज़ार टिकट्स खरीदेंगे। ये हम देखा ना हमने अपनी आंखों के सामने।
अच्छा, ये टॉप ब्रांड्स मुझे समझ में नहीं आता, अभी The Vaccine War के समय कहाँ चले गए? हाँ, इनको बड़ी चिंता होती है ना, एक एक लाख टिकट्स, पचास पचास हज़ार टिकट्स बुक करते हैं ये अपनी इंडस्ट्री की, इनकी बड़ी बड़ी फिल्मों के लिए। जो अगर ये कहते हैं कि भाई इतने बड़े सुपरस्टार और इतनी हाइप है कि बस लोग <laughs> बस ऐसे लड़ पड़ रहे हैं टिकट के लिए, तो फिर ये टॉप ब्रांड्स की बुकिंग वगैरह हाइप बनाने के लिए क्यों करवाना पड़ता है? फिर इतने सारे षड्यंत्र कि भाई कोई क्लैश ना हो जाए, पपेट मीडिया, पपेट क्रिटिक्स के माध्यम से वीडियोस पर वीडियोस, दूसरों को दबा देना, दूसरों को नीचा दिखाना, ये सब फिर क्यों करना पड़ता है? और टॉप ब्रांड्स हमारे वैज्ञानिकों के अचीवमेंट्स को सेलिब्रेट करने के लिए टिकट्स क्यों नहीं परचेस करते? हुँ? क्यों नहीं करते परचेस? हालांकि उसके पीछे की सच्चाई क्या है वो तो पूरा देश जानता है, इतना कोई भोला नहीं होता, समझते हैं सब, ठीक है। जिसको मानना है कि भाई वो सेवा के भाव से करते हो तो भाई मानिए, बिल्कुल सेवा के भाव से करते, बाकी तो देश की जनता सब समझदार है, समझते हैं ये आ, क्या है क्या नहीं है। बाकी सबके अपने अपने ओपिनियन है, विचार है, सब स्वतंत्र है विचार करने के लिए। पर इतने सारे षड्यंत्रों के बाद भी, इतने सारे विरोधों के बाद भी The Vaccine War ने जो करके दिखाया है वो अनइमेजिनेबल है, अकल्पनीय है, अविश्वसनीय है, असंभव को संभव किया है The Vaccine War ने। बाकी आपका The Vaccine War का रिव्यू क्या है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। आपको फिल्म कैसी लगी, आपके परिवार को फिल्म कैसी लगी, क्योंकि मुझे विश्वास है आप अपने पूरे परिवार के साथ इस फिल्म को देखने के लिए गए होंगे, क्योंकि ये फिल्म परिवार के साथ देखने जैसी ही है। विशेषतः बच्चों को ये फिल्म अवश्य दिखानी चाहिए, हमारे वैज्ञानिकों के अचीवमेंट्स, जो अंदर कहीं पर भावना अगर दबी हुई होगी ना कि इंडिया कांट do it, हमने तो कुछ किया ही नहीं है, भारत ने कहाँ कोई इन्वेंशन किया है, कि हमने क्या इन्वेंट किया है, ये भावना जो वामपंथियों ने हमारे अंदर डाली है ना, उसको ये फिल्म उखाड़ फेंकती। तो बच्चों को अवश्य ये फिल्म दिखाना और आपके रिव्यूज़ मुझे नीचे कमेंट में बताइए। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।